गाइस गाइस आज हम आपको कुछ लोगों ने अपनी छोटी छोटी स्टोरीज़ भेजी थी तो उन छोटी छोटी स्टोरीज़ पे मैंने ये वीडियोस बनाया है। तो एक एक करके हम सबकी स्टोरी सुनाने जा रहे हैं। स्टोरी स्टार्ट करने से पहले आप सब मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और स्टोरी को लाइक और शेयर भी कीजिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो चलिए स्टोरी स्टार्ट करते हैं। इसमें पहली स्टोरी है आ, सूरज सूरज की रैंकिंग स्टोरी। ये कहानी सूरज की है। ये कहानी तब की है जब सूरज टेंथ क्लास में था। उस वक्त सूरज की एज 18 साल थी। सूरज की बड़ी दीदी की शादी थी, जिसके लिए सूरज और उसकी पूरी फैमिली गांव गए हुए थे। उस वक्त सूरज बहुत शरारती और बहुत मजाक करता रहता था और सब सूरज से बहुत खुश होते थे। सूरज की दीदी की शादी में सारे रिश्तेदार आए हुए थे। शादी के दिन सब लोग हॉल में सो रहे थे। लड़की वाले और लड़कों वाले दोनों के रिश्तेदार थे। फिर रात को जब सब सो गए तो सूरज को शरारत सूझी तो उसने काजल लिया और वहाँ सो रही दो लड़कियों की मूछें बना दी और चुपचाप सो गया। फिर जब वो दोनों उठी तो सब बहुत हंस रहे थे उन दोनों को देखकर। उस टाइम सब सब समझ गए कि सूरज के अलावा ये काम कोई नहीं कर सकता, क्योंकि सूरज वहाँ सबसे ज़्यादा शरारती लड़का था। फिर जब उन दोनों लड़कियों को पता चला कि ये काम सूरज का ही है तो उन्होंने सूरज से बदला लेने की सोची और शादी में आई सब लड़कियों ने मिलकर सूरज को सबक सिखाने की प्लानिंग बनाई। तभी जीजा की बहन, जो कि सूरज की तरह ही बहुत शरारती थी, सूरज उसको भी बहुत परेशान करता था, जिस वजह से दोनों की बिल्कुल नहीं बनती थी। दोनों ही हमेशा एक दूसरे को परेशान करते थे, इसलिए उसके पास सूरज से बदला लेने का ये बहुत अच्छा मौका था। फिर उसने सब लड़कियों को कहा कि हम रात को सूरज को मज़ा चखाएंगे। शादी स्टार्ट होने वाली थी और सब लड़कियां तैयार हो रही थी और सूरज भी कोट पैंट पहन के हीरो की तरह तैयार था। तभी एक लड़की ने सूरज को बुलाया जहाँ सब लड़कियाँ तैयार हो रही थी। सूरज वहाँ चला गया। सब लड़कियों ने मिलकर सूरज को पकड़ लिया और जीजा की बहन ने उन दोनों लड़कियों से कहा कि अब हम इससे अपनी बेइज्जती का बदला लेंगे। फिर उन दोनों लड़कियों ने कसकर सूरज को दो झापड़ लगाया और जीजा की बहन ने कहा कि इसने तुम दोनों की मूछें बनाई थी ना, अब हम इसका मेकअप करेंगे। उसके बाद सब लड़कियों ने मिलकर सूरज की शर्ट पैंट उतार दी और सूरज सिर्फ अंडरवियर में था। जीजा की बहन जिसकी सूरज से नहीं बनती थी, उसने सभी लड़कियों से कहा कि इसकी अंडरवियर भी उतार दो। और जीजा की बहन बोली, बहुत परेशान करते थे ना मुझको, अब तुम मेरी शरारत देखो। सूरज जीजा की बहन के आगे बहुत गिड़गिड़ा रहा था, लेकिन उसने सूरज की एक ना सुनी और सब लड़कियों ने मिलकर सूरज की अंडरवेयर भी खोल दी। अब सूरज सब लड़कियों के सामने नंगा खड़ा था। दो लड़कियों ने सूरज का हाथ पकड़ा हुआ था, जिस वजह से वो अपनी लिपस्टिक को छुपा नहीं पाया। तभी जीजा की बहन ने सूरज के लिपस्टिक को देखा और कहा कि इतना इज्जतदार बनता है, अपने आप को बहुत बड़ा मर्द मान बन, बनता है। तेरी छोटी लिपस्टिक ने सब साफ कर दिया। तू इतनी बड़ी बड़ी शरारतें करता है और तेरी लिपस्टिक इतनी छोटी क्यों है? एक इंच से भी छोटी है। इससे बड़ी तो मेरे छोटे भाई की है लिपस्टिक। ये सुनकर सब लड़कियाँ ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी और सूरज डर के मारे सूसू कर दिया। फिर जीजा की बहन ने कहा, मुझसे इतना डरते हो कि डर के मारे सूसू कर दी बच्चों की तरह, तुम्हें तो डायपर पहनना चाहिए। ये कहकर उसने सूरज की छोटी लिपस्टिक को पकड़ा, उसको पिंच करा और सब लड़कियों ने बारी बारी सूरज की लिपस्टिक को पिंच करा और बाल्स भी दबाई। इस पर सूरज डर दर्द से रोने लगा। तभी उन दोनों लड़कियों ने सूरज की छोटी लिपस्टिक पर नेल पॉलिश लगाई और सूरज के बम पर मेहंदी से डिज़ाइन बना दी और कहा कि तुम्हें तो लड़की होना चाहिए था। और सब लड़कियाँ कहने लगी कि लड़कियों का बहुत मजाक उड़ाता है ना, आज पूरे गांव के सामने तुम्हारा मजाक बनेगा। फिर सब लड़कियों ने डिसाइड किया कि इसको, इसका पूरा मेकअप करके इसको स्टेज पर ले जाएंगे लड़की बनाकर।
ये सुनकर सूरज ने कहा कि ऐसा मत करो, ये मेरी दीदी की शादी है। लेकिन उन्होंने कहा कि हम तुम्हें तुम्हारे कपड़े नहीं देंगे, हम अब ऐसे ही नंगा सबके सामने स्टेज पर ले जाएँगे तुम्हें, तुम्हारे दोस्तों को भी तो पता चले कि तुम्हारी लिपस्टिक कितनी बड़ी है, जिनके साथ मिलकर तुम लड़कियों से मजाक करते हो। तभी शादी तभी शादी स्टार्ट हो गई और मम्मी सूरज को बुलाए, मम्मी ने सूरज को बुलाया क्योंकि स्टेज पर फ़ोटो खींच रही थी और सब लड़कियाँ तैयार होकर जाने लगी। सूरज ने सब लड़कियों से माफ़ी मांगा, लेकिन उन्होंने सूरज की एक ना सुनी और सूरज के पास कोई और रास्ता नहीं था उनकी बात मानने के अलावा, इसलिए सूरज उनके साथ लड़की बन के जाने को तैयार हो गया। तभी एक लड़की ने कहा कि तुम्हारी लिपस्टिक इतनी छोटी है कि दिखती भी नहीं है, तुम्हें तो लड़की ही होना चाहिए और तुम जैसे लड़के अंडरवियर में नहीं बल्कि पैंटी में ही फिट आते हो। फिर एक लड़की ने सूरज को पिंक कलर की पैंटी पहनाई और सब लड़कियाँ हंसने लगी। फिर सबने मिलकर सूरज को फुल लड़की वाला मेकअप किया और और सूरज को पूरा लड़की वाला गेटअप देकर फुल लड़की बना दिया। सूरज दुल्हन से भी ज़्यादा सुंदर लग रहा था। सूरज खुद को आईने में देखकर पहचान ही नहीं पाया। उस समय सूरज बहुत पतला था। तभी एक लड़की ने सूरज की पतली कमर पे चूंटी काटी और कहा कि तुम बहुत हॉट लग रही हो, अब तुम्हारा नाम सूरज नहीं सोनिया है। फिर सब लड़कियों ने सूरज की बहुत सारी न्यूड और लहंगे में पिक्स ली और फिर उन्होंने कहा कि हमारे साथ स्टेज पर चलो, वरना तुम्हारी छोटी लिपस्टिक और बम पर बनी मेहंदी का मेहंदी की डिज़ाइन की पिक हम सबको दिखा देंगे। शादी में सूरज के सारे रिश्तेदार, दोस्त और उसकी गर्लफ्रेंड भी आई हुई थी। ये सुनकर सूरज डर गया और उनके साथ जाने को तैयार हो गया। फिर सूरज की लड़कियों के साथ पिक्स खिंचाई गई और और सूरज की दीदी तो उसे पहचान ही नहीं पाई। और सूरज बहुत हॉट लग रहा था, इस वजह से सूरज के दोस्त भी उसे छेड़ रहे थे। कोई सीटी बजा रहा था तो कोई चूटी काट रहा था। सूरज के साथ इतना सब हो रहा था, इस वजह से उसे बहुत शर्मा रही थी अपने दोस्तों के सामने इस हालत में। तभी सूरज की गर्लफ्रेंड ने उसे पहचान लिया और कहा, बहुत सुंदर लग रही हो सोनिया। फिर सूरज की गर्लफ्रेंड ने भी सूरज के साथ पिक्स पिक्स ली। फिर सूरज को टॉयलेट आया तो वो भागता हुआ जेंट्स टॉयलेट में गया। सब लड़के सूरज को अजीब तरीके से देख रहे थे। तभी उनमें से एक लड़की सूरज का हाथ पकड़कर उसे गर्ल्स टॉयलेट में ले जाने लगी और कहा, तुम लड़की हो और तुम्हा, तुम्हें अब लड़कियों की तरह बैठकर ही टॉयलेट करना पड़ेगा। सब लड़कियाँ सूरज को इस हालत में देखकर हंस रही थी और बोल रही थी, लड़कियों का मजाक उड़ाएगा, अब कैसा लग रहा है लड़की बनकर। सूरज को बहुत शर्म आ रही थी। उसके बाद जब सूरज के दोस्तों को पता चला कि ये सूरज है जो कि सोनिया बना हुआ है, तो उन्होंने सूरज का बहुत मजाक बनाया और अब सूरज गांव में किसी भी लड़की से नज़रें नहीं मिला पाता है। सब लड़कियां सूरज को छोटी लिपस्टिक वाली लड़की बुलाती हैं, तो कोई कहती है कि तुम पैंटी ही पहना करो, वही तुम्हें फिट आएगी। सब लोग गांव में सूरज को बहुत छेड़ते हैं और उसे बहुत शर्म भी आती है। और अब सूरज किसी भी लड़की को परेशान नहीं करता है। और सूरज जब भी अपनी दीदी के घर मिलने के लिए जाता है तो जीजा की छोटी बहन सूरज को छोटी लिपस्टिक बोल लिपस्टिक बोलकर भाग जाती है और सूरज को शादी वाली फ़ोटोज़ दिखाकर बहुत चिढ़ाती है। और सूरज के जीजा और दीदी भी सूरज का बहुत मजाक बनाते हैं। और जीजा की बहन जब सूरज सो रहा हो, सो रहा होता है तो उसका मेकअप करके भाग जाती है, तो कभी पैंट खींचकर। अब सूरज 25 साल का हो गया है और सूरज की शादी भी हो चुकी है। जीजा की बहन ने सूरज की वाइफ को सूरज के बारे में सब बता दिया है और वो भी फ़ोटोज़ दिखाकर हंसती है और सूरज को छोटी लिपस्टिक वाली लड़की बुलाती है। तो ये है सूरज के गांव की लड़कियों की शादी में की कहानी। शादी का वो दिन सोचकर आज भी सारी लड़कियां बहुत हंसती हैं। सूरज की स्टोरी यहीं ख़त्म होती है। आप सब कमेंट में ज़रूर बताइएगा आप सबको सूरज की स्टोरी कैसी लगी। स्टोरी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। गाइस गाइस हमारी अगली स्टोरी है सनी की। सनी जो है ट्यूशन पढ़ने स्कूल की एक क्रिश्चियन मैम के पास जाता था। उनका नाम सुसान मैम था। वो चालीस ईयर की थी। उनका डाइवोर्स हो चुका था और उनका कोई बच्चा भी नहीं था, लेकिन वो बहुत खूबसूरत थी, एकदम पच्चीस साल की लगती थी। और सनी बारह साल का बहुत ही भोला भाला सीधा साधा लड़का था, जिसके फीचर एकदम लड़कियों जैसे थे। सुसान मैम हमेशा उसको टीज़ करती थी कि तुम तो एकदम लड़कियों जैसे लगते हो। सनी पढ़ाई में काफ़ी वीक था, तो सनी की मम्मी ने मैम से रिक्वेस्ट की कि इसको अकेले में पढ़ाई करवाए।
सुसान मैम पढ़ाने के लिए मान गई। फिर जब उनके स्कूल में एनुअल डे था, तब सुसान मैम ने सनी से बोला कि एक प्ले में तुम्हें लड़की का रोल देना है, पर सनी शर्मा गया। फिर सुसान मैम ने बोला कि तुम्हारे फीचर इतने अच्छे हैं और, और प्लस तुम्हारी जुद्दी यानी जूड़ा कितना बड़ा है, बाल कितना बड़ा होगा, मज़ा आएगा तुम्हारी तुम्हें जुद्दा खोल के लड़की बनाने में। उसके बाद सुसान मैम ने फिर सनी की मम्मी से बात की और वो मान गई। वो चाहती थी कि सनी किसी एक्टिविटी में तो पार्ट ले। बस उसके बाद से तो सुसान मैम सनी को और चिढ़ाने लगी। दो दिन बाद ट्यूशन में सुसान मैम ने सनी को एक फ्रॉक दिखाया और कहा, तुम्हें ये पहनना है, और कहा कि चलो ड्रेस रिहर्सल कर लो। सनी बेचारा शर्माते शर्माते लास्ट रूम में गया और कहा, मैम आप बाहर जाओ, मैं चेंज कर लूँगा। इस पर सुसान मैम ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी और बोली, मैंने बहुत बॉयज़ को नंगा देखा है और बहुत को तो बहुतों को तो नंगा किया है, मत शर्माओ। और जल्दी जल्दी सनी की पैंट शर्ट उतारने लगी। सनी ने कहा, जल्दी से फ्रॉक पहन लो, और सनी ने जल्दी से फ्रॉक पहन लिया क्योंकि उसे बहुत शर्मा रही थी। सुसान मैम ने एक गर्ल्स की पैंटी निकाल के बोला, लड़कियों लड़कियां ये चड्डी थोड़ी ना पहनती हैं, और सनी की चड्डी उतार दी। पर सुसान मैम सनी का प्राइवेट पार्ट का साइज़ देखकर हैरान हो गई और बोली, मुझे नहीं लगता था कि तुम्हारा प्राइवेट पार्ट इतना ज़्यादा बड़ा होगा। सनी शर्मा गया और बोला, प्लीज़ मैम, सब दीदी मुझे टीज़ करती हैं, आप मत करो। फिर जब मैम ने उसको फ्रॉक पहना दिया, तब सुसान मैम ने उसकी जल्दी जल्दी भी सॉरी उसका जूड़ा भी खोल दी और एक और एक पोनीटेल बांध दिया और कहा कि फुल लड़की लग रहा है, एकदम मस्त। बाद में फिर रिहर्सल के बाद मैम जब सनी को चेंज करा रही थी, तब सनी पूरा न्यूड था। सुसान मैम ने और सुसान मैम ने उसका प्राइवेट पार्ट पकड़ा और कहा कि तुम्हारा प्राइवेट पार्ट बहुत सुंदर है। ये सुनकर सनी ने अपनी आंखें नीचे कर ली और शर्माने लगा। फिर सुसान मैम ने कहा, तू तो फ्रॉक में नुन्नू वाला बारबी डॉल लग रहा है। उसके बाद एनुअल फंक्शन के बाद भी सुसान मैम कुछ ना कुछ बहाने करके सनी की पैंट उतार लेती और उसका प्राइवेट पार्ट पकड़ लेती और उसको चिढ़ाती कि जुड्डी जूड़ा खोलना लड़की लगता है। और दो साल की ट्यूशन में सुसान मैम ने बहुत मज़े लिए। तो गाइस सुशांत की सॉरी सनी की फ़नी punisment Story आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को subscribe भी कीजिएगा। गाइस अगली स्टोरी है जिसे हमें भेजा है Roy sharma ने। अमित जब 12 से 11 से 12 साल का था तब वो अपने दोस्त भोलू के साथ मनाली घूमने गया था। भोलू के चाची, चाचा के घर। भोलू के चाचा की नई नई शादी हुई थी। सिर्फ तीन महीने ही हुए थे शादी को। चाची देखने में बहुत खूबसूरत थी, लेकिन गुस्सा जब होती तो punisment भी देती थी। मनाली में उस टाइम बहुत सर्दी था, यानी ठंड पड़ रही थी। अमित और उसका दोस्त भोलू बहुत शैतान थे दोनों। तो एक दिन नहाने के टाइम दोनों ने बाथरूम में गीज़र ऑन कर दिया पानी गर्म करने के लिए और टीवी देखने लग गए। दोनों टीवी देखने में इतने मशरूफ़ हो गए कि बाथरूम में बाथरूम में गीज़र से धुआं निकलने लग गया और आग लग गई। तभी चाची आई और उन दोनों को, भोलू और अमित को बहुत गाली पड़ी। चाची बोली, रुक जाओ, शाम को अंकल को आने दो ऑफिस से, पूरे घर में आज तो आग लग जा सकता था। और और अब से उन दोनों को ठंड में ठंडे पानी से नहाना पड़ेगा जब तक नया गीज़र खरीद नया गीज़र खरीद कर नहीं आ जाता। वो दोनों अपने अंकल से बहुत डरते थे और सोच रहे थे कि अब क्या होगा। शाम को अंकल आए और आंटी ने दोनों की सारी शैतानी बता दी। अंकल काफ़ी गुस्सा हो गए और अंकल ने कहा, अगर बड़ा एक्सीडेंट हो गया होता तब क्या होता। फिर अंकल ने अमित और भोलू को पास बुलाया। आंटी बगल में खड़ी थी अंकल के और वो दोनों डर के मारे कांप कांपते हुए अंकल के पास गए और अंकल ने उन दोनों के गाल पे ज़ोर से एक एक चाटा मारा और उन दोनों के कपड़े उतार दिए। सारे कपड़े निकलने के बाद वो दोनों सिर्फ चड्ढी में खड़े थे। ये देखकर आंटी हंसने लगी। चाचा को बोली, पूरा नंगा कर दोगे क्या punisment के लिए? चाचा बोले, हाँ, शैतान लड़कों को पूरा नंगा करके ही सजा देना होता है, नहीं तो ऐसे शैतान लड़के समझते ही नहीं हैं। और चाची से भी चाचा ने कहा कि तुम भी आज से ऐसे ही नंगा सजा दोगी, तुम्हारी बात ना सुने तो। ये बोलकर अंकल ने उन दोनों की चड्डी भी उतार दी और पूरा नंगा करके खड़ा कर दिया।
दोनों की हालत देखकर चाची ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी और चाची को देखकर उन, वो दोनों अपना नुन्नू छुपाने लगे। लेकिन अंकल ने उसके बाद दोनों का हाथ ऊपर करके खड़ा कर दिया। फिर अंकल एक लड़के लकड़ी का स्केल लेकर आए और उन दोनों के हिप पर दस दस स्किट स्टिक मारी। स्टिक से मार मार के हिप को लाल कर दिया। फिर दोनों को कहा कि कान पकड़ के घर के पीछे खड़े हो जाओ, पूरा नंगा। उसके बाद अंकल आंटी सोफ़ा पे बैठ के टीवी देखने लगे और और अमित और भोलू टीवी के दोनों तरफ़ नंगे कान पकड़ के खड़े थे। आंटी को उन दोनों की पनिशमेंट बहुत फनी लगी। हँसते हँसते उनका मुँह लाल हो गया था, लेकिन भोलू और अमित को बहुत शर्म आ रही थी। फिर चाचा बोले, तुम दोनों को शर्म आए, इसीलिए ये सज़ा दी है। फिर तीस मिनट बाद अंकल ने उन दोनों से, उन दोनों को परमिशन दी कपड़े पहनने की और दोनों जल्दी जल्दी अपने कपड़े पैंट पहन के अपने रूम में चले गए शर्मिंदा होके। फिर अगले दिन जब नहाने का टाइम हुआ तो आंटी ने उन दोनों लड़कों को अपने पास बुलाया और बोली, आज से बाथरूम का डोर खुल, खुला, खोल के ही, खोल कर ही सबके सामने नहाओगे तुम दोनों, ताकि मैं नज़र रख पाऊँ और तुम शैतानी ना कर पाओ। चलो, जाओ और नहाओ। आंटी के सामने ऐसे नहाने ऐसे नहाने में बहुत शर्म आ रही थी उन दोनों को, लेकिन डर से डर से चुपचाप दोनों नहाए। फिर आंटी बोली, बॉडी में तेल लगा के बालकनी में धूप है, वहाँ पे खड़े हो जाओ पंद्रह मिनट। लेकिन लेकिन खुले बालकनी से बगल वाला घर दिखता है। अमित और भोलू ने आंटी को प्लीज़ बोला, लेकिन आंटी ने दोनों का कान पकड़ के बालकनी में ले गई और बोली, चलो तेल लगाओ। फिर वो दोनों नंगा खुले बालकनी में तेल लगा, लगाने के लिए खड़े थे चुप धूप में। तभी बगल वाली आंटी उन दोनों को देख ली और अपनी खिड़की से अमित की आंटी से बात करने लगी। फिर आंटी ने बगल वाली आंटी को अमित और भोलू की पनिशमेंट के बारे में सब बता दिया और ये सारी बात सुन के बगल वाली आंटी खूब हँसी। तभी पड़ोसी आंटी की लड़की जो इन दोनों की उम्र की थी, वो अपनी मम्मी के पास आ गई और अमित और भोलू को इस हालत में देखकर वो हंसने लगी और बोलने लगी, मम्मी, ये लड़के तो मेरी उम्र के हैं, क्लास सिक्स के, बारह साल के, अभी भी सबके सामने नंगा होते हैं। नंगा तो नंगा होकर तेल लगाते हुए धूप धूप में खड़े हैं, शर्म नहीं आती दोनों को?
वो भी अपनी उम्र की लड़की के सामने। पैंट क्यों नहीं पहनते हो? और उसकी मम्मी अपनी बेटी की बात सुनकर हंसने लगी और बोली, ये बच्चे अभी भी बड़े नहीं हुए, शैतानी करते हैं, इसीलिए ऐसी, इसीलिए इन्हें अभी भी सबके सामने ऐसे नंगा करके सजा दिया जाता है। ये सब सुन के वो लड़की हंसने लगी। फिर पंद्रह मिनट बाद धूप लेने के बाद भोलू और अमित दोनों आंटी के सामने ही शावर लेने चले गए। उसके बाद शावर लेने के बाद आंटी ने उन्हें फ्रेश और नए कपड़े दिए पहनने के लिए। अमित और भोलू अट्ठारह दिन तक आंटी के घर रहे। उन दोनों को रोज़ाना नहाने के टाइम आंटी के सामने नंगा होना पड़ता था। आंटी नंगा सजा भी देती थी उनकी बात ना सुनने पर। कोई भी बदमाशी करने पर आंटी उन दोनों का सारा कपड़ा उतरवा कर बालकनी में बालकनी में खुले में खड़ा कर देती कान पकड़कर। और बगल वाली आंटी की लड़की उन दोनों को ऐसे देखकर ज़ोर ज़ोर से हंसती थी और नंगा नंगा बोल के चिढ़ाती रहती थी। अमित और भोलू आंट, अपनी आंटी से बहुत डरते थे और उनकी सारी बातें मानते थे। जब भी बोलती थी, पूरा नंगा हो जाओ तो डर के मारे सब उतार के खड़े हो जाते थे। फिर अट्ठारह दिन बाद वो दोनों घर वापस आ गए। तो गाइज़ इन सारी स्टोरीज में से आपको कौन सी स्टोरी सबसे ज़्यादा फ़नी लगी, आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मुझे तो Roy sharma की स्टोरी बहुत ही फ़नी लगी। और स्टोरी को लाइक और शेयर भी कीजिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल को subscribe भी कीजिएगा और पास में लगे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा याद करके, नहीं तो हमारा जो नया वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलेगा। अगर आप प्रेस कर देंगे उस घंटे को तो हमारा जो भी वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा।